हम डिस्कस कर रहे हैं present worth method. Present worth method का जो कॉन्सेप्ट है उसमें हमने डिस्कस किया कि हम असल में कॉस्ट और बेनिफिट को किसी भी प्रोजेक्ट के आइडेंटिफाई करते हैं और हम इनको कंपेयर करके देखते हैं कि कोई प्रोजेक्ट इकोनॉमिकली फिजिबल है या नहीं है, और और चूँकि सारे कैश आउटफ्लो और कैश इनफ्लो को हम प्रेजेंट में लेकर आते हैं, बेस पॉइंट पर लेकर आते हैं, इसलिए हम इसको Present Worth मेथड कहते हैं। Present Worth मेथड का एक कॉन्सेप्ट बॉन्ड के केस में बहुत मेजरली इस्तेमाल होता है। बॉन्ड हम किसे कहते हैं? बॉन्ड एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसके अंदर जो बॉन्ड इशू करने वाला है वो बॉन्ड खरीदने वाले से कुछ पैसे ले लेता है किसी ख़ास टाइम पीरियड के, और जिस वक्त तक वो पैसे वापस नहीं करता उस वक्त तक वो एक पीरियोडिक इंटरेस्ट पेमेंट कर रहा होता है। आप इसकी अगर नॉर्मल एग्जांपल देखें तो पाकिस्तान में हमारे पास National Saving Certificates है। National Saving Certificates में क्या होता है कि मैं अगर एक लाख रुपए के National Saving Certificates खरीद रहा हूँ तो असल में वो पैसे मैं किसको दे रहा हूँ? वो पैसे मैं हुकूमत को दे रहा हूँ, और हुकूमत जिस वक्त तक वो पैसे अपने पास रखती है उसके बदले हुकूमत मुझे उस पर मंथली या क्वार्टरली रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करती है। एक हमारे पास एक नया बॉन्ड का कॉन्सेप्ट मौजूद है जिसको हम नॉर्मली प्राइस Bonds कहते हैं। प्राइस बॉन्ड में क्या केस है? प्राइस बॉन्ड में यही केस है कि सिर्फ फ़र्क ये कि प्राइस बॉन्ड में हुकूमत जो है वो सारों को इंटरेस्ट देने के बजाय कुछ लोगों को एक लॉटरी की बुनियाद के ऊपर इंटरेस्ट दे दिया करती है। So bond is a type of debt document जिसमें जिस शख्स को पैसों की ज़रूरत होती है, किसी गवर्नमेंट को, किसी कंपनी को, वो एक सर्टिफिकेट इशू करती है और सर्टिफिकेट के थ्रू वो लोगों से लोन ले लेती है। अब वो जो बॉन्ड ऑफ ओनर का, बॉन्ड का जो ओनर है, चाहे वो गवर्नमेंट है चाहे वो कंपनी है, उसको दो किस्म की पेमेंट्स करनी है। उसको सबसे पहले कौन सी पेमेंट करनी है? एक ख़ास टाइम पीरियड तक उसे रेट ऑफ इंटरेस्ट प्रोवाइड करना है, और उसके बाद जब उस जब उसका टाइम पीरियड हो, पूरा हो जाएगा तो फिर उससे अल्टीमेटली पूरे के पूरे पैसे वापस करने हैं। ये बॉन्ड के केस में Present Worth मेथड बड़े ज़बरदस्त तरीके से इस्तेमाल होती है। ज़ाहिर है ये भी वही वाला केस है कि मैंने आज एक लाख रुपए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को दिया और उसके बदले अगले दस साल तक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मुझे आ, महीने का या साल का दस दस हज़ार रुपये दे रही है और उसके बाद वो मुझे एक लाख रुपए दे देगी वापस। अब मुझे ये देखना है कि ये जो ये जो आ, मैंने जो वर्किंग की है, ये जो मैंने जो पैसा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को लोन के तौर पर दिया है या मैंने अगर किसी कंपनी को लोन के तौर पर दिया है, तो ये जो प्रोजेक्ट था ये फीजिबल प्रोजेक्ट था या नहीं था, मैंने ये इकोनॉमिकली बेहतर डिसीजन लिया है या नहीं लिया। That is the idea of present worth method जो कि हम बॉन्ड के केस में अप्लाई करते हैं। <coughs> अगर हम इसको एक कॉन्सेप्ट की ज़रूर समझने की कोशिश करें तो आपके पास इस किस्म का एक सवाल आ जाता है जिसमें आप अगर देखेंगे, फ़र्ज़ करें a bond with a face value of one thousand rupees pays interest at the rate of eight percent. सबसे पहले ये देख लें कि फेस वैल्यू का मतलब होता है बॉन्ड का जो डॉक्यूमेंट है उसके ऊपर जो वैल्यू लिखी हुई है, that is called face value और par value, P A R, par value. वो एक हज़ार रुपये का है और उस पर इंटरेस्ट रेट आठ परसेंट का पे किया जा रहा है। आ, ये जो इंटरेस्ट रेट पे करते हैं इसको हम कूपन रेट भी कहते हैं नॉर्मली कि जी आपने अगर कभी नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट देखे हो तो उसमें सर्टिफिकेट्स के साथ छोटे छोटे क्लिप्स लगे होते हैं, वो आप फाड़ते हैं और ऑफिस में देकर उसके बदले आप पैसे हासिल कर लेते हैं, that is called coupon rate. Bond की जो लाइफ है वो चार साल है। इंटरेस्ट पेमेंट जो है वो सालाना मिलेगी एनुअली आठ परसेंट के हिसाब से, और market rate of interest is ten percent. अब यहाँ पे आप एक बात समझ लें, यहाँ पे दो किस्म के इंटरेस्ट रेट की बात हो रही है। एक वो वाला इंटरेस्ट रेट है जो कि कूपन रेट है, जो प्रॉफिट है, जो कि आपको गवर्नमेंट या कंपनी पे कर रही है। दूसरा वो वाला रेट ऑफ इंटरेस्ट है जो कि ओवरऑल मार्केट में एग्जिस्ट कर रहा है। ठीक है, ज़ाहिर है ये दोनों नॉर्मली मुख्तलिफ होते हैं कुछ ना कुछ लिहाज से, कभी सेम भी हो जाते हैं लेकिन कभी मुश-, कभी मुख्तलिफ होते हैं। सवाल में पूछ रहा है जी compute the present worth of the bond. इस present worth of the bond का मतलब क्या है कि how much you should be able to pay to purchase this bond. अब मैं इसकी एक Present Worth निकालने की कोशिश कर रहा हूं। अब आप अगर गौर करें तो Present Worth में हो क्या रहा है। Present Worth में हो बेसिकली ये रहा है कि एक हज़ार रुपये के हिसाब से एट परसेंट आपको अस्सी रुपये हर साल रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा अगले चार सालों तक, पहली बात। दूसरी बात, चौथे साल के बाद आपको एक हज़ार रुपये अपने वापस भी मिल जाएंगे। अब प्रॉब्लम ये है कि ये जो एटी रुपीज़ आपको पहले साल, दूसरे साल, तीसरे साल, चौथे साल मिलेगा, ये तो एटी रुपीज़ उन टाइम का एटी रुपीज़ होगा। We need to find out its present value. तो Present Value मालूम करने के लिए मैंने उसको फिर उसकी Present Value फैक्टर से डिवाइड कर लिया, ठीक है। और इस एक हज़ार रुपये को भी चूँकि ये चौथे साल में मिल रहा है, इसको भी मैंने डिवाइड कर दिया है। अब आप देखें, पहला जो आपको एटी रुपीज़ मिलेगा उसकी आज की वैल्यू कितनी है, सेवेंटी टू। दूसरा जो मिलेगा उसकी आज की वैल्यू कितनी है, सिक्सटी सिक्स। तीसरा सिक्सटी, चौथा फिफ्टी फोर। ये जो वन थाउजेंड मिलेगा इसकी आज की वैल्यू कितनी है, सिक्स एटी थ्री। आप इसको अगेन इस मेथड में भी कर सकेंगे, अदरवाइज आप जिस तरीके से टेबल हमने बनाया था Present Worth का वो भी हम बना सकेंगे। अगर मैं इन सारी फिगर्स को जमा करूं तो मेरे पास वैल्यू कितनी आ गई, nine thirty six. It's mean, it's mean एक ऐसा बॉन्ड जिसकी फेस वैल्यू एक हज़ार रुपये है और उसे आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से प्रॉफिट मिल रहा है, तो ऐसे केस में ये बॉन्ड आपके लिए तभी फीजिबल है जब ये बॉन्ड आपको 936 रुपीस का मिले। यानी कि अगर फ़र्ज़ करें आज हुकूमत पाकिस्तान ये बॉन्ड इशू करे और हुकूमत पाकिस्तान कहे जी कि हम ये बॉन्ड 936 का दे रहे हैं, यानी कि इसकी इशुएंस प्राइस जो है वो 936 हो। अगर वो कहें कि हम आपको ये बॉन्ड 936 का दे रहे हैं और आपको चार साल 80 एटी रुपीज़ मिलेंगे और उसके बाद चौथे साल में आपको हज़ार रुपये इसकी फेस वैल्यू वापस मिल जाएगी, then this bond is a suitable investment, otherwise we should not purchase this bond. So ये क्वेश्चन क्या था, Present Worth of the bond मालूम करें, और क्या मतलब था, how much you should be pay to purchase for this bond. ठीक है, तो ये उसकी Present Worth का कॉन्सेप्ट मौजूद है, जिसमें हमने उसकी Present Worth को फौरी तौर पर देखा कि यार ये हज़ार रुपये के अगे-, के अगेंस्ट ये जो इन्वेस्टमेंट है ये कितनी सूटेबल है। This is how हम Present Worth के कॉन्सेप्ट को बॉन्ड के केस में अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, इसी तरीके से इसी तरीके से अगर हम इसको आगे थोड़ा सा और बढ़ाएं तो देखिए, let suppose मेरे पास एक और सवाल मौजूद है, वो जो कि कहता है a four years bond with a face value of one thousand rupees pays interest at the rate of eight percent. Again वही वाला कौन कॉन्सेप्ट है कि एक हज़ार रुपये का बॉन्ड है, आठ परसेंट कूपन रेट है, कंपनी जो है वो बॉन्ड ऑफर कर रही है एट सिक्सटी फाइव का। अब देखिए सवाल थोड़ा सा बदल गया है, कंपनी कितने का बॉन्ड दे रही है, एट सिक्सटी फाइव का। ठीक है, सवाल ये है कि इस सिचुएशन में हमें कितना प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, आपको वैसे तो प्रॉफिट मिल रहा है आठ परसेंट, हज़ार रुपये भी मिल रहे हैं, मगर आप वो बॉन्ड कितने का खरीद रहे हैं, सिर्फ एट सिक्सटी फाइव का। तो आप अगर आप गौर करें तो यही जो कॉन्सेप्ट है ये कुछ इस तरीके से आ गया है कि आपको जो कैश इनफ्लो मिलेगा वो कितना मिलेगा, आपको ये सारे पैसे मिलेंगे कैश इनफ्लो में। ठीक है, और आउटफ्लो कितना होगा, वो ये आउटफ्लो है, यानी कि एट सेवेंटी टू। अब मैंने देखना ये कि किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ये दोनों फिगर्स बराबर होती हैं, और ये यानी कि ये जो आई है ये मुझे मालूम करना है कि किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ये दोनों परसेंट, ये जो दोनों कैश इनफ्लो और कैश आउटफ्लो है बराबर हो रहे हैं। ये जो आई है इसको हम इकोनॉमिक्स की ज़बान में कहते हैं Y T M. Y T M stands for yield till maturity, कि किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ये दोनों फिगर्स बराबर होती हैं। ठीक, अब इसको निकालने का हमारे पास डायरेक्ट कोई तरीक़ेकार नहीं है सिवाय इसके कि हम हिट एंड ट्रायल मेथड इस्तेमाल करें, और हिट एंड ट्रायल मेथड की मदद से जब हम कंपेयर करेंगे तो हमें पता चलेगा कि अगर ये अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे अगर 12.5% की फिगर आए तो ये फिगर्स बराबर हो जाती है, जो ये मुझे बताएगी कि तकरीबन इस इन्वेस्टमेंट के अंदर जो हमारा, अ, YTM है that is 12.5%। यानी कि अब आप देखें आपको नज़र आ रहा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो आपको लिखा गया है आठ परसेंट, मगर असल में आपको जो प्रॉफिट हो रहा है वो कितना हो रहा है 12.5%, because क्योंकि आप इन्वेस्टमेंट अमाउंट की कम कर रहे हैं, आप ओनली एट सिक्सटी फाइव रुपीज़ की इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो असल में आपको एक तो एटी एटी रुपीज़ चार साल का बेनिफिट मिल रहा है, प्लस जब आपको पैसे वापस मिलेंगे तो 865 की जगह आपको 1000 यानी कि 135 का वो भी बेनिफिट मिलेगा। तो इनका जो सारा बेनिफिट है ये मिला के फिर आपकी YTM में जाके जमा हो जाएगा। ठीक है जी, this is how Bonds के केस में हम ये Present Worth मेथड को बड़े हैवीली इस्तेमाल करते हैं। Thank you guys.